दोस्तों, अगर आपका फेसबुक पर कोई पेज है और पेज पर आप डेली वीडियोज अपलोड करते हैं लेकिन उस पर व्यूज नहीं आते हैं, तो आज वीडियो में आपको फेसबुक पर वीडियोज अपलोड करने का तरीका बताने वाला हूं। क्योंकि आपको अपने फेसबुक पर वीडियो अपलोड करने का जो तरीका है वो बदलना पड़ेगा। जिस तरीके से आप अपने Facebook Page Par Video upload करते हैं वो तरीकों को छोड़कर दूसरा तरीका आपको अपनाना पड़ेगा, क्योंकि उसमें ही सारी सेटिंग्स आती है। नॉर्मल तरीके से आप वीडियोज अपलोड करते हैं तो वहाँ पर आपको कोई सेटिंग चेंज करने में मतलब आपको कुछ पता नहीं चलता कि मैं क्या डालूँ क्या नहीं डालूँ। सब कुछ आपको नए अपडेट में बताऊंगा कि कैसे वीडियोज अपलोड करनी है। तो डायरेक्ट चलते हैं मोबाइल फोन की स्क्रीन पर और आपको सिखाता हूँ कैसे फेसबुक पर वीडियोज अपलोड करनी है आपको। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, फेसबुक एप्लीकेशन में आप हमेशा फेस वीडियोस अपलोड करते होंगे फेसबुक एप्लीकेशन में जाकर। तो अब आपको क्या करना है, फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन नहीं करना है, अब आपको करना है क्रोम ब्राउजर ओपन। तो बिल्कुल ध्यान से देख लेना, क्योंकि क्रोम ब्राउजर में से आपको बहुत सारी सेटिंग्स ऐसी बताऊंगा जो फेसबुक एप्लीकेशन में नहीं आती है। आपको फेसबुक एप्लीकेशन में ओपन करने के बाद आप, आपने देख लिया होगा कि वीडियोज अपलोड करने के बाद व्यूज कितने आ रहे हैं। अब एक बार क्रोम ब्राउजर में जो आपको तरीका बता रहा हूँ वो तरीके को यूज कर लेना, उसके बाद चेक करना कितने व्यूज आपके आते हैं। तो दोनों तरीकों में आपको डिफरेंस दिख जाएगा। अब यहाँ पर एक बार आपको सर्च कर लेना है क्रोम ब्राउजर में फेसबुक। तो फेसबुक क्रोम ब्राउजर में ओपन कर लेते हैं। क्रोम ब्राउजर में ओपन किया। अब यहाँ पर हमारा फेसबुक की जो वेबसाइट है, फेसबुक का पेज यहाँ पर आ गया है। अब आपको क्रोम ब्राउजर में फेसबुक एक बार लॉगिन जरूर कर लेना है। मेरा लॉगिन नहीं है, आपको हो सकता है लॉगिन हो तो लॉगिन कर लेना। मैं एक बार लॉगिन कर लेता हूँ। तो मेरी फेसबुक आईडी यहाँ पर ओपन हो गई क्रोम ब्राउजर में, देख सकते हैं फेसबुक एप्लीकेशन नहीं है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, मैं एक बार पेज को ओपन कर लेता हूँ। थ्री लाइन्स पर क्लिक किया, ये मेरा Facebook page है, ये वाला Facebook page मैंने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर मैं इसको वीडियोज अपलोड कैसे करूँगा अभी आपको दिखाता हूँ। अब आपको ऊपर राइट साइड में कॉर्नर में थ्री डॉट दिखेंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करके एक बार क्रोम ब्राउजर में डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर लेना है। डेस्कटॉप साइट मैंने यहाँ पर इनेबल कर लिया। अब आपका यहाँ पर इस तरह से अकाउंट पूरा पेज खुलकर आएगा। इस तरह आप देख सकते हैं। आपको क्या करना है, आपकी फोटो पर मतलब होम पेज पर आ जाना है। यहाँ पर मैंने नाम पर क्लिक किया तो ये मेरा होम पेज आ चुका है यहाँ पर। अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर सामने दिख रहा है मेरा नाम दिख रहा है, मैंने नीचे आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, जूम करके दिखाता हूँ। पोस्ट है, अबाउट, मेंशंस, प्रीव्यूज, फॉलोवर्स और इसके बगल में ऑप्शन है मोर का। मोर पर क्लिक करना है। मोर पर क्लिक करके आपको इस तरह के ऑप्शन दिखेंगे। यहाँ पर मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। तो इनमें आपको फोटोज़ के नीचे वीडियोज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। वीडियोज पर क्लिक करते ही आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे, दूसरा पेज खुलकर आ जाएगा आपका। तो यहाँ पर आपका पेज वापस है, आपकी वीडियोज दिख रही है, दिख रही होगी आपका पेज है। तो इसमें अपलोड वीडियो का ऑप्शन है ब्लू कलर में, इसके जस्ट बगल में ऑप्शन दिख रहा है विजिट मेटा बिजनेस सूट। यहाँ पर विजिट मेटा बिजनेस सूट पर इस पर क्लिक कर देना है। आपको अपलोड वीडियो यहाँ से डायरेक्ट नहीं करनी है, व्यू बिजनेस मेटा सूट पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक कर दिया आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आपकी जो Facebook page है इस तरह से खुलकर आएगा, वो जो भी आपको दिखेगा यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। अब आपको मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। इसी में आपको ऑप्शन दिखेगा, आपके पेज का नाम है, इसके नीचे लिख रहा है क्रिएट पोस्ट का, ब्लू कलर में शो हो रहा है क्रिएट पोस्ट, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ये लेकर जाएगा दूसरे पेज पे। अब मैं दिखाता हूँ, यहाँ से वीडियो अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। इसको जूम कर लेता हूँ वापस।
अब यहाँ पर आपको दिख रहा है ऊपर ही ऊपर पोस्ट टू, जिसमें आपका पेज का नाम आ रहा है। तो यहाँ पर इस पेज के नाम को आप बदल नहीं सकते, मतलब कोई दो पेज है तो दूसरा पेज में स्विच जरूर कर सकते हैं। वैसे आपका पेज यहाँ पर सेलेक्ट है ऑलरेडी। अब नीचे ऑप्शन है मीडिया का। मीडिया में आपको यहाँ पर दिख रहा है नीचे ऐड फोटो, ऐड वीडियो और यूज टेम्पलेट। फोटो अपलोड करनी है फोटो अपलोड कर देना। बात है वीडियो की। वीडियो अपलोड करने के लिए आपको ऐड वीडियो पर क्लिक करना है। अब ऊपर यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है आपको upload from desktop, upload from desktop पर क्लिक कर देना। अब ये आपके फ़ोन के मतलब फाइल, मतलब एक तरह से गैलरी का एक्सेस ले लिया है इसने। गैलरी में आने के बाद आपको ब्राउज पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सभी फोल्डर्स खुल जाएंगे, आप कहाँ पर आपकी वीडियोज है तो उस वीडियो को आपको ले लेना है। जैसे मैं गैलरी में चलता हूँ, आपको फोल्डर ध्यान रखना है कहाँ पर आपकी वीडियोज है। तो जैसे मैं एग्जांपल के लिए कोई भी वीडियो जो आपको अपलोड करके दिखा देता हूँ एक बार। तो जैसे मैंने ये वाली वीडियो ले ली है, अभी एग्जांपल के लिए आपको दिखा रहा हूँ, जितनी बड़ी वीडियो लेंगे उतना ज़्यादा थोड़ा टाइम लगेगा आपको। ये वाली वीडियो पर मैंने क्लिक कर दिया, अभी यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो गई है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर पूछ रहा है share your video as a reel, तो अभी तो मुझे रील नहीं बनानी है। तो यहाँ पर मेरी वीडियो जो अपलोड होने स्टार्ट हो गई है, देख सकते हैं ऊपर वीडियो और 100% हो चुकी है आपकी। 1 2 3 4 5 बड़ी वीडियो होगी तो धीरे धीरे अपलोड होगी। ये अपलोड हो भी चुकी है, ऊपर 100% दिखा रहा है। अब नीचे आना है आपको, सबसे पहले सभी चीज़ों को इग्नोर करना है। यहाँ पर नीचे दिख रहा है वीडियो टाइटल, ध्यान से देख लेना। वीडियो टाइटल में आपको लिखना है, जैसे आपकी किस भी कैटेगरी की वीडियो जो टाइटल है आपका, अगर आप यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हैं तो वहाँ से उस वीडियो के टाइटल को ले लेना, या फिर कोई भी टाइटल आप hindi में इंग्लिश में कोई भी लिख देना। अगर आप कोई सर्चिंग टॉपिक है जो यूट्यूब पर वीडियो है, तो भाई फेसबुक पर तो कोई सर्च करके वीडियो नहीं देखता है, तो आपको यहाँ पर टाइटल लिखो ना लिखो ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी लिखना जरूरी है। अगर आप लिख दोगे तो थोड़ा सही रहेगा, बिना लिखे तो कोई फ़ायदा वैसे भी नहीं होने वाला, और लिखोगे तो कोई नुकसान भी नहीं होने वाला है। तो यहाँ पर टाइटल लिख देना। उसी टाइटल को आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में आपको उसी टाइटल को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है। दोनों चीज़ हो गई। अब यहाँ पर आपको थंबनेल लगाना है। थंबनेल जानते हैं क्या क्या होता है आपको, अगर आप यूट्यूब पर वीडियो डाल देखते होंगे तो आपको यूट्यूब पर वीडियो ओपन करने के बाद जो सामने फोटो दिखती है जिसमें लिखा होता है कि कैसे करें, ये कैसे करें, ये कैसे करें, जो बाहर की फोटो होती है वो होता है थंबनेल। उस थंबनेल को आपको बनाकर रखना है। उस थंबनेल को बनाकर रखने रखा है आपने तो अपलोड इमेज पर क्लिक कर देना, और अपलोड इमेज पर क्लिक करके गैलरी में से उस थंबनेल को यहाँ पर अपलोड कर देना। अगर आपने थंबनेल नहीं बनाया है तो यहीं पर आपको चूज सजेस्टेड या फिर चूज फ्रेम में से यहाँ पर आपको इन्हीं इसी वीडियो का कोई फ्रेम ले लेना है और उसको मतलब यहाँ पर रख लेना है कि भी मेरा थंबनेल के रूप में दिखेगा। साइड में देख लेना, यहाँ पर बहुत सारे आपको फोटोज वीडियोज मिल जाएगी, मतलब वीडियोज में जो अंदर फोटो है वो अपना आप ये सजेस्ट कर देता है, उसके हिसाब से डाल देना। अब आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ऊपर आपको यहाँ पर दिखा रहा है ये मीडिया ऑप्टिमाइजेशंस, ये वाला इसने ऑलरेडी ले लिया, कैप्शन वगैरह, इसको नहीं छेड़ना है। अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपका ये वीडियो चेक की जाएगी फेसबुक पर कि आपका कोई कॉपीराइट, आपने म्यूजिक वगैरह कुछ किसी का कंटेंट तो नहीं लिया है, कोई म्यूजिक वगैरह कोई वीडियो वगैरह, तो ये चेक करेगा। उसके बाद यहाँ पर शो हो जाएगा copyrighted content was not detected in your video, इस तरह का दिखाएगा यहाँ पर। अब आपको इनको अगर ऐसा है तो समझ लेना कॉपीराइट आपकी वीडियो पर नहीं है। और बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर ऑप्शन है शेयर नाउ का, और इसके साइड में ऑप्शन है शेड्यूल का।
आप टाइम और डेट भी डाल सकते हैं कब आपको वीडियोज अपलोड करनी है, मतलब किस टाइम पे करनी है पब्लिक। तो इसके बाद अगर आप शेड्यूल नहीं करना चाहते तो शेयर नाउ पर क्लिक करके रखना। बाकी यहाँ पर कोई ग्रुप्स वगैरह में शेयर करना चाहते हैं वो इसका अलग ऑप्शन है। अब बाकी सब चीज़ कंप्लीट होने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट यहाँ पर शेयर पर क्लिक कर देना है। शेयर पर क्लिक किया, शेयर पर क्लिक करते ही आपकी वीडियो जहाँ पर वीडियो पोस्ट प्रोसेसिंग ये शो हो गया है, डन पर क्लिक करना है। आपकी वीडियो यहाँ पर फेसबुक पर एक तरह से शेयर होने जा रही है तुरंत की तुरंत। मैंने कोई शेड्यूल वगैरह नहीं किया है। तो यहाँ पर देखते हैं मेरी वीडियो जो मैंने अपलोड की हुई है यहाँ पर, इनमें मैंने थंबनेल लगाया हुआ है, वो थंबनेल यहाँ पर शो हो रहा है और वो थंबनेल ही आपका शो होगा जो आप लगाएंगे सामने। कोई भी वीडियो को बाहर से देखेगा उसके सामने आ जाएगी फेसबुक को चलाते वक्त, तो आपकी वीडियो पर क्लिक करके जरूर देखेगा कि थंबनेल ऐसा है आपका जो क्लिकेबल है, मतलब लोगों को एक तरह से भाई मन कर जाए इस पर मुझे क्लिक करना है, क्या है इस वीडियो में, तो ऐसा थंबनेल आपको लगाना है। इस तरह से आपको यहाँ पर वीडियो अपलोड करनी है। अभी वीडियो आपकी अपलोड भी हो चुकी है, पब्लिक भी हो चुकी है। ये है तरीका वीडियो अपलोड करने का। व्यू बिजनेस मेटा सूट पर क्लिक करने का जरूर ध्यान रख लेना, डायरेक्ट वीडियो अपलोड नहीं करना है, क्रिएट, क्रिएट पोस्ट पर जाकर वीडियो अपलोड करनी है। एप्लीकेशन में अपलोड करोगे तो यहाँ से इस तरह का ऑप्शन नहीं आएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा फेसबुक पर वीडियो कैसे अपलोड करनी है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।